Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. आज Cha 9 स्टार्ट करेंगे, Motivation & Emotion. सबसे पहले Cha 9 में मोटिवेशन से स्टार्ट करते हैं। मोटिवेशन क्या चीज़ होती है इसको समझने की कोशिश करते हैं। काफ़ी सारी अप्रोचेज़ हैं जो मोटिवेशन के बारे में बताती हैं कि क्यों हम मोटिवेट होते हैं कोई चीज़ करने के लिए, मोटिवेशन कहाँ से आती है, मोटिवेशन बेसिकली होती क्या है। मोटिवेशन का जो लैटिन जो वर्ड है, जहाँ से ये मोटिवेशन वर्ड आया है, लैटिन वर्ड है मुवेरे, जिसका मतलब होता है टू मूव। तो जब हम कोई एक्शन लेने की कोशिश करते हैं, कोई एक्शन लेने का मतलब है आप उठ के कहीं जा रहे हो, तो वो आप मोटिवेट हुए हो किस लिए, क्योंकि आपको अपना कोई नीड पूरा करना है। तो दो तरह के नीड होते हैं, जैसे फिजिकल नीड होता है, साइकोलॉजिकल नीड होता है। फिजिकल नीड क्या होता है, आपको, आप टीवी देख रहे थे, आपको टीवी देखते देखते भूख लग गई, तो आप बीच में आपने पॉज किया, आप उठ के गए लेने के लिए, खाना बनाया या जो भी था बना हुआ आप लेके आए, तो आप उठ के मूव करें अपनी जगह से। और मूव करने का रीज़न क्या था, क्योंकि आपको फिजिकल नीड थी, भूख लग रही थी, हंगर था, थर्स्ट था, प्यास लग रही थी। तो ये तो हो गया फिजिकल नीड, जिस वजह से आप मोटिवेट होते हो कहीं भी जाने के लिए। एक होता है साइकोलॉजिकल नीड। साइकोलॉजिकल नीड मतलब आप अकेले घर में बैठ के बोर हो रहे हो, आपको बहुत लोनलीनेस फील हो रहा है, तो आप उठे और आपने फ़ोन करा अपने फ्रेंड को, या आप अपने फ़ोन उठाया, आपने उसमें व्हाट्सएप करा, तो आप मूव कर रहे हो क्योंकि आप मोटिवेटेड हो। किस लिए? क्योंकि आपका जो साइकोलॉजिकल नीड है आपने उसको पूरा करना है। तो मोटिवेशन क्या होता है? The process by which activities are started, directed and continued. कोई भी एक्टिविटी जो आप शुरू कर रहे हो, डायरेक्टेड किसी डायरेक्शन की तरफ और कंटिन्यू कर रहे हो, so that physical and psychological needs और वांट्स आर मेट। तो आपका कोई वांट है या नीड है उसको पूरा करने के लिए। The Latin word movere means to move. Motivation is what moves people to do things. तो हम एक जगह से दूसरी जगह उठ के जब जाते हैं तो उसके पीछे मोटिवेशन होता है, कुछ ना कुछ करने का, कुछ कमाने का, कुछ आगे कुछ बढ़ने का। तो वो एग्जाम्पल है यहाँ पे वही टेलीविज़न वाला जो मैंने दिया, when a person is relaxing in front of television and begins to feel hungry, physical need for food might cause the person to get up into the kitchen and search for something to eat. तो हंगर हो गया और थर्स्ट हो गया, ये तो फिजिकल बॉडी के नीड है, जो बॉडीली नीड्स होते हैं। जैसे आपको गर्मी लगी, आपने उठ के एसी ऑन करा, पंखा ऑन करा, वो फिजिकल नीड है, ठीक है। सो, गेटिंग अप, आप उठे, गोइंग टू द किचन, एक डायरेक्शन की तरफ गए और आपने वहाँ पे खाना बनाया या ढूंढा, तो वो आपने कंटिन्यूड एक एक्शन किया, तो वो एक, मोटिवेशन uh, का एग्जाम्पल हो गया। दूसरा लोनलीनेस, जो दूसरा मैंने बताया साइकोलॉजिकल भी हो सकता है। लोनलीनेस में lead to calling a friend, आपने किसी फ्रेंड को कॉल किया या आप कहीं गए किसी से मिलने, Desire to get ahead in life motivate people to go to college. आप कॉलेज क्यों जाते हो? क्योंकि आपका एक मोटिवेशन होता है, एक डिज़ायर होता है कि आप पढ़ लिख के आगे कुछ करोगे। So just getting out of bed in the morning is motivated by the need to keep a roof over one's head. तो आप चाहते हो कि आपके जो चीज़ें हैं आपके पास उतनी रहें और उससे ज़्यादा आप ले पाओ, उससे ज़्यादा अफोर्ड कर पाओ, वही एक मोटिवेशन का रीज़न है कि आप रोज़ सुबह उठ के जाते हो। ठीक है, अब मोटिवेशन के पीछे का कॉज इन्होंने बता दिया कि नीड होता है, जैसे कि फिजिकल या साइकोलॉजिकल। फिर बोला है कि मोटिवेशन भी दो टाइप्स की हो सकती हैं। समटाइम्स मोटिवेशन एक एक्सटर्नल रिवॉर्ड होता है, जैसे आपको सैलरी मिल रही है इसलिए आप ऑफिस जा रहे हो, ये एक्सटर्नल रिवॉर्ड है, आपको किसी ने कुछ दिया बाहर से, ठीक है, जो आपके पास पहले से नहीं है वो आपको बाहर से किसी ने दिया, वो तो हो गया एक्सट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन। तो जा बाहर से आपको कोई रिवॉर्ड मिल रहा है, कोई पैसे मिल रहे हैं, कोई गिफ्ट मिल रहा है, कोई ऐसी चीज़ है जो आपको बोनस मिल रहा है कुछ करके, या एक्स्ट्रा टाइम काम करके आपको एक्स्ट्रा सैलरी मिल रही है, तो वो हो गया एक तरीके से एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन। एक होता है मोटिवेशन जो आपको अपने अंदर से चाहिए होता है, जैसे कि आपने किसी बच्चे की हेल्प करी तो वो आपको बहुत अच्छा फील हुआ कि आज आपने किसी की हेल्प करी, आपने किसी गरीब को खाना खिलाया, तो आपको अंदर से इतनी सेटिस्फैक्शन और हैप्पीनेस हुई, तो वो जो सेटिस्फैक्शन आपको मिल रही है वो इंट्रिंसिक मोटिवेशन है, जो बाहर से कोई आपको नहीं दे सकता, जो आपके अंदर ही है, जो आपको खुद से अपने आप को देनी है। आपने कोई चैलेंज एक्सेप्ट करा किसी का और आपने उसको फुलफिल, चैलेंज को पूरा करके दिखाया, तो आपको एक अंदर से सेल्फ एस्टीम्ड फीलिंग आ रही है कि आपने वो चैलेंज जो है वो पूरा कर लिया। तो आपके अंदर ही जो फीलिंग आती है, जो आप फन के लिए करते हो या चैलेंजिंग होती है या आपको सेटिस्फाई करती है, वो वाली जो फीलिंग है, वो जो मोटिवेशन है आपको अपने आप को जो चा-, देनी होती है, वो होती है इंट्रिंसिक मोटिवेशन, जो बाहर से आपको कोई नहीं देता, आपको खुद कोई चीज़ परफॉर्म करके या कुछ अचीव करके मिलती है। तो दो टाइप की हो गई, एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक मोटिवेशन। कुछ लोग होते हैं जिनको एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन ज़्यादा बेटर लगती है कि बाहर से उनको कोई रिवॉर्ड मिले, कोई पैसे मिले, बोनस मिले, वो उस चीज़ में ज़्यादा खुश होते हैं। कुछ होते हैं जिनको इंट्रिंसिक चाहिए होती है, दूसरों की हेल्प करते हैं उनको हैप्पीनेस मिलती है, दूसरों की मदद करके उनको अच्छा लगता है, उनको इंट्रिंसिक चाहिए होती है। तो दो अलग-अलग टाइप की मोटिवेशन है। फिर अब इसमें कुछ अप्रोचेज़ हैं, अप्रोचेज़ अलग-अलग टाइप की हम पढ़ने वाले हैं, जिसमें ये बताएंगे कि हम किस तरीके से मोटिवेट होते हैं और क्या रीज़न है हमारा मोटिवेट होने का। और इसमें जो पहली अप्रोच है वो है इंस्टिंक्ट अप्रोच।
इंस्टिंक्ट मतलब जो ऑलरेडी हमारे अंदर है, जन्म से है, जो चीज़ हमारे अंदर पहले से ही है, जो हमें सीखनी नहीं पड़ी। कुछ ऐसे इंस्टिंक्ट जैसे एनिमल्स के अंदर बहुत सारे इंस्टिंक्ट होते हैं, वो अपने आप ही अपना घर बना लेते हैं, इधर से उधर माइग्रेट करते हैं, अपना नेस्ट बना लेते हैं, मेटिंग करते हैं अपनी स्पीशीज़ को आगे बढ़ाने के लिए, अपनी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करते हैं। ऐसे एनिमल्स के अंदर बहुत सारे इंस्टिंक्ट होते हैं जो पहले से ही होते हैं, जिसकी वजह से वो मोटिवेटेड होते हैं कुछ करने के लिए। तो क्या ह्यूमंस के अंदर भी कुछ ऐसे इंस्टिंक्ट हैं जो पहले से ही हैं, जो हमें किसी को देख के नहीं आते? तो ऐसे बोला गया है कि जैसे कुछ इंस्टिंक्ट हमारे अंदर भी पहले से ही हैं, जैसे अपनी स्पीशीज़ को आगे बढ़ाने के लिए जो सेक्सुअल बिहेवियर है, रिप्रोडक्शन, वो एक इंस्टिंक्ट पहले से ही है ह्यूमन के अंदर। अपनी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपनी जगह को प्रोटेक्ट करने के लिए अग्रेसिव हो जाना, कुछ ऐसे इंस्टिंक्ट बहुत पहले से ही हो हमारे अंदर इनबॉर्न है, ये हमें सीखने नहीं पड़ते। अपनी जगह के लिए लड़ना या रिप्रोडक्शन, ये सब पहले से ही एक ह्यूमन इंस्टिंक्ट है। विलियम मैकडॉगल ने 1908 में बोला था कि 18 इंस्टिंक्ट ह्यूमंस के अंदर मिलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल क्यूरियोसिटी, हम नई चीज़ जानने के लिए एकदम क्यूरियस हो जाते हैं, ये हम किसी से सीखते नहीं हैं कि हमें क्यूरियस होना है, हमें कोई नई चीज़ पता करनी है, तो ये हमारे अंदर पहले से ही है। फ्लाइट का इंस्टिंक्ट है, भाग जाना कहीं से, जब कोई ख़तरा आए तो वहाँ से भाग जाना या फिर लड़ना, तो रनिंग अवे एक इंस्टिंक्ट है। फिर अग्रेसिवनेस, जिसको इन्होंने पग्नासिटी, अग्रेसिवनेस हमारा इंस्टिंक्ट है कि गुस्सा हो जाना किसी चीज़ के पीछे। एक्विजिशन मतलब चीज़ें इकट्ठी करना, गैदर करना, खाना हो गया या घर की चीज़ें होना, ये सब एक इंस्टिंक्ट हमारे अंदर पहले से ही है। तो इस टाइप के मैकडॉगल ने कहा था कि बहुत सारे अठारह इन्होंने बताए थे, जबकि बाद में जाके काफ़ी सारे रिसर्चर ने बोला अठारह तो बहुत कम है, उससे कई ज़्यादा इंस्टिंक्ट है हमारे अंदर जो कि अभी तक हम जिनका नाम भी नहीं जानते। तो बहुत सारे इंस्टिंक्ट हमारे अंदर पहले से ही हैं जिसकी वजह से हम मोटिवेट होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कोई रिवॉर्ड देख के ही होते हैं हमेशा, या किसी को देख के हम सीख के ही होते हैं। फ्रॉइड ने, अगर आपको उसकी थ्योरी याद हो, बहुत पहले ही उन्होंने एक बोल दिया था कि हम सबके अंदर कुछ इंस्टिंक्ट होते हैं जिसको, जो इड के अंदर होते हैं। इड अगर आपको ध्यान है तो इड कौन सा पार्ट है हमारे सबकॉन्शियस माइंड का जो हमको डिज़ायर देता है किसी चीज़ को लेने का। वो लॉजिकली नहीं सोचता है कि वो चीज़ आ सकती है नहीं आ सकती, बस वो बोलता है कि उसे वो चीज़ चाहिए। तो जो इंस्टिंक्ट है वो उसी के अंदर होते हैं सारे। तो फ्रॉइड ने तो अपनी थ्योरी में इंस्टिंक्ट की बहुत पहले ही बात करी थी कि जो ह्यूमन जो बिहेवियर है वो इंस्टिंक्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट होता है। लेकिन बाद में इस पर रिसर्च हुई है काफ़ी सारी, और ये भी पता चला है कि सारा ही ह्यूमन बिहेवियर जो है वो इंस्टिंक्ट पे नहीं होता है। फिफ्टी परसेंट बिहेवियर हमारी हेरिडिटी फैक्टर्स की वजह से भी होता है, जो हमें अपनी हेरिडिटी से मिलता है उन चीज़ों से भी होता है। तो टोटली हम लोग इंस्टिंक्ट पे काम नहीं करते हैं। तो एक तो अप्रोच ये हो गई जो इंस्टिंक्ट के ऊपर फोकस कर रही है कि हम कोई भी चीज़ करने के लिए मोटिवेट होते हैं क्योंकि इंस्टिंक्ट है हमारे अंदर।
दूसरी अप्रोच कह रही है ड्राइव रिडक्शन अप्रोच है। ड्राइव रिडक्शन मतलब हम अपने ड्राइव को कम करने के लिए, जो हमारा जो नीड है उसको, जो ड्राइव बेसिकली जैसे आपको कोई नीड होता है, जब सपोज नीड क्या चीज़ है, सबसे पहले तो a need is a requirement of some material such as food और वाटर। आपको कोई नीड है, खाना खाना है या पानी पीना है, जो आपके सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है। तो जब आपके अंदर ये नीड जागता है तो आपको एक टेंशन होती है। टेंशन क्या होती है कि आपके माइंड में ये चीज़ आती है कि मुझे ये नीड फुलफिल करना है, तो उस टेंशन को ये बोल रहे हैं ड्राइव। और एक फिजिकल अराउजल होता है। फिजिकल अराउजल मतलब आपकी बॉडी अराउज होती है उस उसको पूरा करने के लिए, एक्टिव हो जाती है, आपका माइंड एक्टिव हो जाता है, आपकी बॉडी एक्टिव हो जाती है उस नीड को पूरा करने के लिए, ठीक है। तो अब ड्राइव रिडक्शन अप्रोच ये कह रही है कि हम उस ड्राइव को, टेंशन को कम करने के लिए अपनी जो है मोटिवेशन, मोटिवेट होते हैं उस आगे एक्शन करने के लिए, क्योंकि हमारा मेन पर्पस क्या होता है कि वो टेंशन कम करनी है। तो drive reduction theory proposes just this connection between internal physiological state and outward behaviour, कि हमारा जो बिहेवियर है वो किस लिए ऐसा होता है, क्योंकि हम उस टेंशन को, उस ड्राइव को कम करना चाह रहे हैं, जो ड्राइव तब आई है जब हमें कोई नीड फील हुई है। तो आपको भूख लगी तो आपके अंदर एक ड्राइव हुआ कि उसको पूरा करना है, भूख ख़त्म करनी है, तो आप उठे वहाँ से और आपने किचन की तरफ गए, तो ये बिहेवियर आपकी ड्राइव से रिलेटेड है। दो तरह के ड्राइव्स बताए हैं यहाँ पे, एक प्राइमरी होता है, एक सेकेंडरी या एक्वायर्ड हो सकता है। प्राइमरी वो है जो सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है, जिसको आपको सीखना नहीं पड़ता, अपनी भूख मिटाना, प्यास मिटाना, ये सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है, प्राइमरी ड्राइव। और एक्वायर्ड ड्राइव वो है जो आप एक्सपीरियंस से सीखते हो, जैसे आपको एक्सपीरियंस से ये पता चला है कि अगर सर्वाइव करना है तो पैसे की ज़रूरत है, और अगर सोसाइटी में कल्चर, लोगों के बीच में रहना है तो सोशल अप्रूवल की ज़रूरत है। तो इस तरीके से जो चीज़ हम बाद में सीखते हैं लर्न करके एक्सपीरियंस से, वो सेकेंडरी ड्राइव्स हो गए एक्वायर्ड। जो हमारे प्राइमरी बचपन से हमारे अंदर है, खाना, अपनी भूख मिटाना, प्यास मिटाना, वो प्राइमरी ड्राइव्स हो गए। जैसे कि हमने लर्निंग के चैप्टर में पढ़ा था, कुछ प्राइमरी रीइंफोर्सर्स होते हैं जो डायरेक्टली आपकी नीड पूरा करते हैं, ठीक है, और कुछ सेकेंडरी होते हैं जिसके थ्रू आपको अपना नीड पूरा करना पड़ता है। तो प्राइमरी रीइंफोर्सर्स एक तरीके से वही हो गए जो आपकी प्राइमरी ड्राइव को पूरा करते हैं, और सेकेंडरी वो हो गए जो सेकेंडरी ड्राइव को पूरा करते हैं। और ये हम क्यों करते हैं? क्योंकि हमारी बॉडी में हमें होम्योस्टैसिस मेंटेन करना है। होम्योस्टैसिस मतलब बॉडी को बैलेंस में रखना है। स्टैट्स मतलब बैलेंस होता है, तो होम्योस्टैसिस मतलब बॉडी की बैलेंस मेंटेन करना है। जैसे थर्मोस्टेट एग्जांपल दिया इन्होंने, थर्मोस्टेट क्या करता है? टेम्परेचर को बैलेंस में रखता है। ऐसे होम्योस्टैट मीन्स आपकी बॉडी के फंक्शंस को बैलेंस में रखता है। तो जब आपको भूख लगती है, यहाँ पर डायग्राम के थ्रू इन्होंने समझाया हुआ है, तो आपको भूख लगी तो आ, क्या हुआ, आपको खाने का मन करा, एक टेंशन हो गई, ड्राइव एक आपका ईटिंग ड्राइव जागा आपकी, आ, फिर आपने आप खाना खाया आपने भूख लगने के बाद, तो क्या हुआ उससे आपका जो ग्लूकोज लेवल है वो बढ़ गया, क्योंकि खाने में ग्लूकोज होता है, तो थोड़ा सा बॉडी का बैलेंस बिगड़ा क्योंकि ग्लूकोज लेवल बढ़ गया। उसके बाद आपकी भूख ख़त्म हो गई, आपने खाना बंद कर दिया तो आपका ग्लूकोज लेवल नॉर्मल पे आ गया। तो इस तरीके से हमारी बॉडी जो है वो होम्योस्टैसिस मेंटेन करती रहती है। जैसे ड्राइव आती है जब किसी चीज़ को पूरा करने की तो इम्बैलेंस स्टेट में जाती है बॉडी, फिर धीरे धीरे वो बैलेंस हो जाती है। तो ये पूरा दिन ऐसे होता रहता है। For example, if Jared's body need food, he feels hunger and the state of tension arousal associated with need. तो किसी को भूख लगी है, उसको हंगर फील हो रहा है, तो उसको टेंशन हो रही है, मतलब एक ड्राइव है उसके माइंड में, टेंशन है कि उसको भूख लग रही है, प्लस उसकी बॉडी अराउज हो रही है, फील कर रहा है कि उसको भूख लग रही है, तो वो क्या करेगा, वो घर में खाना ढूंढेगा कुछ खाने के लिए। तो वो क्या कर रहा है, वो अपनी ड्राइव को कम करने की कोशिश कर रहा है। तो ये जो दूसरी थ्योरी है वो यही बोलती है कि ड्राइव रिडक्शन अप्रोच, कि हम अपनी ड्राइव को कम करने के लिए ऐसे बिहेव करते हैं। Although drive reduction theory works well to explain action people take to reduce tension created by needs, it does not explain all human behavior. अब यहाँ पे एक बहुत अच्छा पॉइंट इन्होंने डिस्कस किया है कि ड्राइव रिडक्शन थ्योरी ये तो बता रही है कि जब आपको टेंशन होती है तो आप उसको कम करने के लिए मोटिवेट होते हो, एक्शन करने के लिए कोई भी। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब हम खुद अपने आप को टेंशन में लेके आते हैं, जैसे वो लोग जो चैलेंजिंग एक्टिविटीज़ करते हैं, जैसे बंजी जंपिंग करते हैं, एडवेंचर करते हैं, पैराशूटिंग करते हैं, रॉक क्लाइंबिंग करते हैं, वॉचिंग हॉरर मूवी भी उसमें से एक है। तो जब आप ऐसा करते हो तो आप अपनी बॉडी के अंदर टेंशन खुद ही बढ़ा रहे हो ना। तो हम ऐसा क्यों करते हैं? अगर हमारा मेन पर्पस यही है कि हमें अपनी ड्राइव रिड्यूस करनी है, तो हम क्यों अपने अंदर जो टेंशन है वो बिल्ड करते हैं, अपनी बॉडी का होम्योस्टेसिस क्यों हम ख़राब करते हैं? इस चीज़ का आंसर इस थ्योरी में नहीं है, इस पर्टिकुलर थ्योरी में। तो इसलिए ये थ्योरी भी एक तरीके से पूरे तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाती है कि क्यों हम अपने एक्शंस करने पे मोटिवेट होते हैं। अब इसमें why would people do such things, main question ये है कि कुछ लोग ऐसा क्यों करेंगे जिससे उनका जो टेंशन है वो कम नहीं होगी और बढ़ जाएगी। There are different type of needs and different type of arousal. तो बेसिकली इसमें कह रहे हैं कि नीड अलग अलग टाइप के होते हैं। एक ये होता है different incentive at different level of importance attach to many forms of behaviour. तो इसकी एक्सप्लेनेशन अब आगे दी हुई है कि ऐसा क्यों होता है। जैसे कि different stroke for different folks needs.
So motivation is about needs. Drive reduction theory talks about the needs and other theories of motivation include concept of need. तो सबसे ज़्यादा बात यहाँ पे नीड की हो रही है बार बार। तो अब ये बोल रहे हैं कि सबके नीड अपने अलग अलग होते हैं, इसलिए लोग जो हैं, लोगों को इस तरह की एक्टिविटीज़ करना अच्छा लगता है जिसमें उनकी टेंशन और बढ़ती है, क्योंकि उस टाइम उनका नीड कुछ और है, उनका नीड उस टेंशन को कम नहीं करना है, कुछ और चीज़ है उनका नीड। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर इन्होंने ये दिया है क्योंकि नीड ही अलग टाइप के होते हैं, सबके नीड एक जैसे नहीं होते, हम सबका नीड एक सेम नहीं होता है, सबको एक पर्टिकुलर नीड जो है वो सबके अपने अपने परसेप्शन से होता है। तो in many theories most needs are the result of inner physical drive such as hunger और thirst that demands to be satisfied. ज़्यादातर तो सब फिजिकल नीड की ही बात कर रहे हैं, जैसे कि हंगर हो गया, थर्स्ट हो गया, लेकिन एक कुछ और नीड भी है, जैसे कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के साइकोलॉजिस्ट हैं जो डेविड सी मैकक्लेलैंड, इन्होंने एक थ्योरी प्रपोज की थी मोटिवेशन की, जिन्होंने that highlights the importance of three psychological need. अब इन्होंने बोला इसके अलावा जो साइकोलॉजिकल नीड है ना वो बहुत अलग-अलग है, और वो कौन से तीन नीड इन्होंने बोले थे, एक होता है अचीवमेंट, एक एफिलिएशन और एक पावर। तो जिसके अंदर अचीवमेंट नीड ज़्यादा होगा वो अलग तरीके से बिहेव करेगा, जिसके अंदर एफिलिएशन नीड ज़्यादा होगा वो अलग बिहेव करेगा, और जिसके अंदर पावर का नीड ज़्यादा होगा वो अलग बिहेव करेगा। तो ये जो इनकी थ्योरी थी मैकक्लेलैंड की, इन्होंने बोला कि क्योंकि लोगों के फिजिकल नीड सेम हो सकते हैं, भूख सबको लगती है, प्यास सबको लगती है, लेकिन सबके साइकोलॉजिकल नीड सेम नहीं हो सकते। सबको लोनलीनेस पूरा करना एक नीड सबका नहीं हो सकता, हो सकता है किसी को अकेले रहना ज़्यादा अच्छा लगता हो। तो सबके नीड अलग-अलग हैं साइकोलॉजिकल, और उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह के एक्शन करते हैं। तो इसी, इसी, इसी वजह से कुछ लोग हैं जो बहुत एडवेंचरस होते हैं और कुछ लोग हैं जो बिल्कुल एडवेंचरस नहीं होते हैं, क्योंकि उनका साइकोलॉजिकल नीड अलग है। तो अब इनकी थ्योरी आगे क्या बोलती है कि ये तीन नीड क्या है, अब देख लेते हैं। पहला नीड है जैसे नीड फॉर अचीवमेंट, इसको शॉर्ट में इन्होंने लिखा है, इन्होंने लिखा है, लिखा है एन है एन। इनके अंदर नीड फॉर अचीवमेंट ज़्यादा होता है ना, उनका जो डिज़ायर होता है वो होता है सक्सेस अटेन गोल्स, मतलब अपने गोल को पूरा करने के लिए, और सिर्फ रियलिस्टिक नहीं, चैलेंजिंग गोल्स को। तो जो लोग होते हैं जो बहुत चैलेंजिंग सिचुएशंस में, बहुत रिस्की सिचुएशंस में काम करते हैं, जिनको चैलेंज लेना अच्छा लगता है, उनके लिए इनका नीड है कि अपने चैलेंज को पूरा, अपने गोल को अचीव करना कि जो बहुत चैलेंजिंग है। तो people who are high in N AC यानी कि need for achievement, for look for careers and hobbies that allow others to evaluate them because these high achievers also need to have feedback. और इन लोगों को तब अच्छा लगता है जब दूसरे लोग उनको अच्छा फीडबैक देते हैं, वो इनको अप्रिशिएट करते हैं कि इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। तो इनको अचीवमेंट बहुत अच्छी लगती है, ये फेमस होना इनको बहुत अच्छा लगता है कि मैं बहुत फेमस हूँ, और वो सबके सामने अपने आप को प्रूफ करना कि मैं कितना सक्सेसफुल हूँ।
ये लोग स्कूल में और ऑक्यूपेशन में, जॉब में, इस तरह की जगह पे बहुत सक्सेसफुल हमेशा रहने की कोशिश करते हैं, चाहे इनको उसके लिए इनको बहुत ही रिस्की चीज़ें ना करनी पड़ जाएं, चाहे कितना भी इनको रिस्क लेना पड़ जाए, क्योंकि इनका मेन नीड है अचीवमेंट। दूसरा नीड जो बोला था मैकलेलैंड ने कि नीड फॉर एफिलिएशन होता है कुछ लोगों का। एफिलिएशन को एन ए डबल एफ लिखा है शॉर्ट में। ये वो लोग होते हैं जिनको लोगों के साथ रिलेशन बनाना अच्छा लगता है। एफिलिएट करना मतलब दूसरों के साथ अटैच होना। तो इनको फ्रेंड्स बनाना अच्छा लगता है, इनको सोशल इंटरेक्शन करना अच्छा लगता है, इनको रिलेशनशिप्स अच्छे लगते हैं। तो ये बेसिकली इनको होता है कि सब लोग इन्हें पसंद करें, ये दूसरों के साथ टीम प्लेयर, अच्छे टीम प्लेयर होते हैं, ये टीम बना के चलते हैं, सबको साथ लेके चलते हैं। तो ये उन लोगों से एकदम अलग हो गई जिनकी अचीवमेंट नीड है। अचीवमेंट वाले क्या करेंगे, वो दूसरों को पीछे छोड़ के खुद आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन एफिलिएशन वाले क्या करेंगे, सबको साथ लेके आगे बढ़ते हैं। तो ये वो लोग हैं जिनकी नीड फॉर एफिलिएशन ज़्यादा है, ना कि नीड फॉर अचीवमेंट। और जो तीसरी नीड है जो सबसे ज़्यादा नेगेटिव इन्होंने बोला है, need for power. Need for power थोड़ा सा इन्होंने नेगेटिव बताया था यहाँ पे मैकलेलैंड ने कि नीड फॉर पावर, जिसको शॉर्ट में एन पी ओ डब्ल्यू, कि ये गोल रीच करने का नहीं होता है। इसमें बेसिकली क्या होता है कि दूसरों को कैसे कंट्रोल कर सकें, having control over other people. ये दूसरों को एक तरीके से टॉयज़ की तरह मानते हैं और इनको लगता है कि मैं सबको अपने हाथों में लेके सबको खुद कंट्रोल करूँगा। ऐसे लोगों को अपना स्टेटस, अपना प्रेस्टीज बहुत इंपॉर्टेंट लगता है। और ये वो लोग होते हैं जो आपको आ, कुछ लोग अपने ग्रुप में दिखते होंगे ना कि जो बहुत एक्सपेंसिव कपड़े हमेशा पहनते हैं, ब्रांडेड कपड़े हमेशा, बहुत महंगे घर खरीदने की इनको शौक़ होती है, महंगी महंगी कारें, महंगे रेस्टोरेंट्स में खाना, मतलब इनको ब्रांड वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है हर चीज़ की। तो ये वो लोग हैं जिनको अपनी पावर दिखाने का शौक़ है कि हम कितने पावरफुल हैं, हमारे पास कितने पैसे हैं। इनको चीज़ों से ज़्यादा प्यार है, मटीरियलिस्टिक चीज़ों से। इनको पैसे दोगे वो ज़्यादा अच्छा लगेगा, चाहे इनका गोल पूरा हो ना हो, लेकिन अगर उस चीज़ से इनको पैसे मिल रहे हैं तो ये खुश हैं। जो हाई अचीवर होगा ना, जिसका नीड होगा अचीवमेंट, उसको पैसे नहीं चाहिए लेकिन उसको अचीवमेंट चाहिए। लेकिन जो जिसका गोल पावर होगा उसको पैसे दिखेंगे, अचीवमेंट दिखे ना दिखे, उसको अचीवमेंट से मतलब नहीं, उसको पैसे से मतलब है। तो इसको थोड़ा सा इन्होंने नेगेटिव सेंस में बताया है कि ये जो पावर वाले लोग होते हैं इनको बहुत ज़्यादा ये पावर का जैसे कहते हैं एडिक्शन होता है कि इनको हर चीज़ को ये एक तो टॉय की तरह ट्रीट करते हैं और इनको सबसे एक्सपेंसिव टॉय चाहिए होता है, मतलब हर चीज़ का सबसे एक्सपेंसिव चीज़ चाहिए होती है दिखाने के लिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है। आ, मैं इनका नाम है मैकलेलैंड, जिन्होंने ये थ्योरी दी है कि तीन साइकोलॉजिकल नीड्स होते हैं लोगों के और उन नीड के बेस पे लोग अलग अलग तरीके से बिहेव करते हैं। तो इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में आप डिस्कस करेंगे। एक और है इसी के ऊपर एक ड्वेक का भी थ्योरी है मोटिवेशन की, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में बात करते हैं। Thanks for watching.